Good evening friends, welcome to our channel Inspire English Planet. मैं शीनम रहेजा, आपकी मेंटोर, आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। हाँ जी, क्या हाल चाल है सबके? बहुत बढ़िया। बस मेरे आने से पहले ना ऐसे क्लास में आ जाया करो, बड़ा अच्छा लगता है। अरे बाप रे, अरे आवाज़ भी नहीं कम हो रही, फोन साइलेंट पे ही नहीं करा। चलो, विलियम ब्लेक का हैप्पी बर्थडे किसने सेलिब्रेट करा है? <laughs> चलो, आज किसका बर्थडे है? शैलजा का है? किसका हैप्पी बर्थडे आज? तो विश कर देते हैं फिर सारे। हाँ जी, विलियम ब्लेक का भी है बर्थडे, तो आज इसलिए आप सब विलियम ब्लेक पढ़ रहे हो। कल आपका विलियम ब्लेक का टेस्ट है। Hi Rinki Goyal, hi Dharmpal ji, good evening. Good evening Gurdeep, Gurleen, Ashma, Mamta, Ritika, Sukhpreet, Mantaj, Ranjeet, Preet Kanwal, Nitika, Pullar साहब, कमलेश रानी, तीनू, साजन। हम्म, मुझे ऐसे पूरा याद नहीं है, शायद शैलजा का ही है। मतलब मेरी मेमोरी इतनी वीक नहीं है, बट फिर भी मुझे लग रहा है कि शैलजा ने ही बताया था कि उसका बर्थडे अट्ठाईस नवंबर को आता है। अरे उसको क्लास में आ तो लेने दो। <laughs> शुरू हो गए, उनका ही है। चलो बढ़िया बढ़िया। हाय अर्चना कुमारी, हाय पूजा वधवा, सबको नमस्ते, राम राम। जो कमेंट्स कर पा रहे हैं और जो कमेंट्स नहीं भी कर रहे हैं उनको भी नमस्ते, राम राम। क्लास में आने के लिए शुक्रिया, अपना टाइम देने के लिए। हम्म बेटा जी एक चीज़ और, अभी जो मुझे लाइव देख रहे हैं वो लाइव कमेंट्स वही कर पाएँगे स्टूडेंट्स जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया है। तो अगर आप लाइव क्लास में शामिल होना चाहते हैं तो लाइव कमेंट्स तभी करेंगे आप जब सब्सक्राइब करेंगे चैनल को, ठीक है। तो चलो आज है लेक्चर नंबर फोर। हाँ, तो लेक्चर नंबर फोर है आज, बैच नंबर फोर शुरू हो जाएगा। हाय नकिता, गुड इवनिंग बेटा। बैच नंबर फोर शुरू हो जाएगा एक दिसंबर को, ठीक है। एक दिसंबर को बैच फोर स्टार्ट है विक्टोरियन एज के साथ। एक मिनट मैं कुछ सेटिंग कर लूं, पेन सही से नहीं चल रहा।
हम्म, अब ठीक चलेगा। ठीक है, तो उस तरीके से मतलब अगर आपको एक दिसंबर वाले बैच में आना है तो अभी एडमिशन लेना होगा आपको। कॉल कर सकते हैं मुझे एडमिशन लेने के लिए। हाय अंकित। चलिए यूजीसी मेरा क्लियर है, ये पेज मैं हमेशा आगे लगाती ही हूँ। ये आप inspire ENGLISH PLANET app download कर लो, ये इसलिए पेज लगाया गया है। और MASTER CADRE का अगर कोर्स लेना है तो आप बैच ले सकते हैं। और संडे को तीन दिसंबर को अगस्टन एज का टेस्ट है, टेस्ट नंबर एटीन। हम मॉक टेस्ट चला रहे हैं काफ़ी टाइम से, तो ये एटीन नंबर का मॉक टेस्ट है ये, तो क्लास में इसे लगाना है तो ज़रूर क्लास ज्वाइन करो, ठीक है, क्योंकि चालीस से पचास क्वेश्चंस ही ऑनलाइन लेके आती हूँ मैं, बाकी के सारे क्वेश्चंस चालीस से पचास ही यूट्यूब पर आते हैं, बाकी कम से कम ढाई सौ तीन सौ क्वेश्चन बनता है, वो सारा क्वेश्चन बच्चे बैच स्टूडेंट्स को ही मिलता है। तो अगर वो आपको करने हैं तो बैच में एनरोल हो जाओ, तभी तैयारी होएगी। ऐसे नहीं कि बस यूट्यूब की क्लासेस लगा ली और काम बन गया। चलो, there are total dash number of plays did Shakespeare write in all. कौन कौन चाय पी रहा है? आ जाओ, मैंने तो अपने लिए बना ली है। चीयर्स। यस, थर्टी सेवन प्लेज हैं और सॉनेट्स कितनी हैं? प्लेज थर्टी सेवन है, सॉनेट्स कितनी हैं? अगर लड्डू क्वेश्चन आया तो ये जरूर मिलेगा। अच्छा, नितिका चाय पी रही हैं तो नितिका चीयर्स। <laughs> सॉनेट्स कितनी है उसकी? Good evening Sonia. Yes, one fifty four sonnets हैं, बहुत बढ़िया। सॉनेट्स के आगे के फैक्ट मालूम है या भूल गए? मैं आपको रोज एक ही बात बोलती हूँ राजे कि जो चीज़ मैंने पूछ ली, लाइक अगर मैंने सोनेट पूछ लिया तो आपको क्विकली सारी चीज़ें एकदम से माइंड में स्ट्राइक करनी चाहिए कि उसकी वन फिफ्टी फोर सोनेट्स हैं, कितने नंबर ऑफ सोनेट्स उसने यूथ के लिए लिखी थी, कितने नंबर ऑफ सोनेट्स उसने, अ, डार्क लेडी के लिए लिखी हैं, कितने नंबर ऑफ सोनेट्स उसने क्यूपिड के लिए लिखी हैं, ये सोनेट्स उसने डेडिकेट किसको करी हैं। जी अच्छा <laughs> ठीक है। और father of sonnet, yes, father of sonnet किसे कहा जाता है? सोनेट कहाँ से आया है इंग्लैंड में? इटली से आया है, ठीक है। तो ये इटालियन सोनेट है, पेट्रार्क लेके आए थे। अच्छा, थैंक यू सोनिया जी, आप हमारे फैन हो गए हैं। और फिर कितना की हाल चाल? <laughs> और कह रही मैं आपकी पंजाबी की फैन हो गई हूँ। चलो बढ़िया, ठीक है। तो इतना कुछ सोनेट्स का आपको पता होना चाहिए, शेक्सपियरियन सोनेट की राइम स्कीम भी पता होनी चाहिए, ठीक है। तो एक जब चीज़ पूछी जाए तो फटफट फटफट करके सब आंसर आपके माइंड में एकदम से आने चाहिए। अगर बात हो रही है कितने प्लेज हैं, तो उसके जो मेजर चार ग्रीक सॉरी ग्रीक बोल रही हूँ, मेजर चार ग्रेट ट्रेजिडीज दी थी उसने। सबसे पहले तो प्लेस जब बोल दिया शेक्सपियर का, पहले ही चार ग्रेट ट्रेजिडीज के नाम स्ट्राइक करने चाहिए। होकम, क्या है नाम? होकम। इसको होकम वर्ड ही याद करोगे आप, क्योंकि ये सीक्वेंस वाइज है, क्योंकि जब क्रोनोलॉजिकली लगाया जाता है तो पहले हैमलेट आएगा, ओथेलो आएगा, किंग लियर आएगा, फिर मैकबेथ आएगा। जी, तो ये चीजें आपको फटाफट से याद आनी चाहिए। चलो, dash called Shakespeare an upstart crow beautified with our feathers. अब इसके पीछे की सारी स्टोरी मैंने करवाई हुई है बहुत बार कि उस क्यों उसको अपस्टार्ट क्रो कहा जाता था। जी वेरी गुड, ये रॉबर्ट ग्रीन ने कहा था, उनकी पैम्फलेट आई थी अ ग्रोट्स वर्थ ऑफ विट, उसमें उन्होंने इसे अपस्टार्ट क्रो भी कहा था। एक और चीज भी कही थी, अगर आपको याद है तो वो मुझे कमेंट करिए। दो टर्म्स दी थी, एक अपस्टार्ट क्रो कही थी, एक चीज और भी कही थी, जिसको याद है वो कमेंट करेगा जरूर। Shakespeare's King Lear was given a happy ending by one of the following playwrights. Happy ending किसने दी है? वेरी गुड, नाहम टेट ने। किसने दी है? नाहम टेट ने दी है। और आप हिस्ट्री ऑफ ENGLISH LITERATURE जब पढ़ ही रहे हैं तो बहुत सारे वर्क्स की हैप्पी एंडिंग देने वाले नाहम टेट ही हैं। ठीक है, आगे चल के जब हम, अ, यूजीसी के लिए जब हम वेबस्टर पढ़ते हैं तो वेबस्टर के भी वर्क्स हैं, उनकी हैप्पी एंडिंग भी नाहम टेट ही दे-, देते हैं। हेलो चंद्रमाला जी। चलिए, the phrase what is in a name is a part of which of the following. ये लाइन कहाँ आती है, what is in a name, बताइए। हाय नेहा, गुड इवनिंग। कहाँ मिलेगी आपको ये line, what is in a name? Very good, uh, Kamlesh Rani, हाँ जी चंद्रमाला जी, ममता, सभी स्टूडेंट्स रिप्लाई करेंगे, ये नहीं कि बस मोबाइल लेके बैठे हुए हैं। जब तक आप खुद से पार्टिसिपेट नहीं करोगे ना, मज़ा नहीं आएगा आपको क्लास में। चलो बहुत बढ़िया। हाँ जी दीक्षा, आंसर करना राजे, आंसर करो इसका, what is in a name. Preet Kamal ji, बस तुसी कुट खानी है, बाकी सारे दा तो ठीक है। तबस्सुम बेटा आपका गलत है, तबस्सुम तो चलो मैं इनको डांट नहीं सकती, ये नई स्टूडेंट हैं हमारे साथ, अभी इन्होंने सीखा नहीं है, बट प्रीत कमल जी के तो कुट बड़ी अच्छी पै-, पड़नी चाहिए, बहुत ही अच्छी। हम्म, यस, रोमियो एंड जूलियट। अरे यार आप रोमियो जूलियट कैसे भूल सकते हो, आपको पूरा प्ले करवाया है मैंने क्लास में, किस तरीके से जूलियट बालकनी में खड़ी है और वो सोच रही है कि यार ये नाम में क्या है, क्या है नाम में, मतलब मैं अगर तुम रोमियो की जगह रोमियो मोंटेग्यू ना होते, सिर्फ रोमियो होते, तब भी तुम मेरे लिए वही रोमियो ही थे।
रोमियो नहीं कहंदा what is in a name, Juliet कहंदी है कि ਨਾਮ ਚ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਜੇ ਰੋਮੀਓ ਮੋਂਟੈਗਿਊ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੈ ਤਾਂ ਰੋਮੀਓ ਹੀ ਨਾ। ये जूलियट की वर्डिंग है, what is in a name, Romeo Juliet. Romeo उसको पूछता है तुम्हारा नाम क्या है, ठीक है, फिर वो भी आगे यही बोलती है कि ठीक है मेरे नाम में क्या रखा है, बट बाद में जब वो बालकनी पे खड़ी है तब भी वो यही बोल रही है कि नाम में क्या रखा है, like what is in a name, if you are a Romeo Montague it doesn't matter to me, Montague, ठीक है, वो मोंटेग्यू है ना, वो कहती है कि मोंटेग्यू ना भी होते तब भी तो तुम रोमियो ही हो ना, मुझे तो प्यार रोमियो से हुआ है, तुम्हारे सरनेम से थोड़ी हुआ है। चलो, Dryden's play All for Love is based on one of the Shakespeare, Shakespeare's play. अब जॉन ड्राइडन करवा चुकी हूँ, जॉन ड्राइडन का मॉक टेस्ट भी हो चुका है। ऑल फॉर लव उन्होंने कौन से प्ले पर आजमाया था? हाँ जी बिल्कुल ठीक धर्मपाल जी, वो यही कह रही है Romeo Romeo why are you Romeo. Hmm, yes, Antony Cleopatra पे, बहुत बढ़िया। हाँ जी, Antony Cleopatra. Over how many days does the action of the Tempest take place? कितने डेज हैं टेम्पेस्ट में? आना चाहिए आपको ये आंसर, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, जरूर मिलने वाला है पेपर में। Good evening Chandu. Yes, हाँ जी रिंकी, ओनली वन डे। हाँ जी रविंदर जी, सिर्फ वन डे की कहानी है पूरे टेम्पेस्ट प्ले की, एक ही दिन में सारा दिखाया गया है, तभी तो इतना इजी था शेक्सपियर का ये वाला प्ले इनएक्ट करना स्टेज पे। Yes, one day. In the Tempest what are Miranda and Ferdinand doing in the final scene? अब ये भी आपको क्लास में अच्छे से टेम्पेस्ट करवाया था, पूरी फोटोज इफेक्ट्स के साथ। तो वो लास्ट में मिरांडा फर्डिनेंड क्या कर रहे थे? प्लेइंग कार्ड्स, पत्ते खेल रहे हैं, है ना, भाभी खेलते पे है। Carrying wood, playing chess, playing tag. Yes, they are playing chess. जी चलिए, how long have Prospero and Miranda been on their island? अब वो आइलैंड पे, अ, खो गए थे, आइलैंड पे मतलब अब जी रहे हैं कितने टाइम से? हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल ठीक प्रीत कमल जी। कितने टाइम से वो आइलैंड पर रह रहे हैं? बहुत इजी है ये क्वेश्चन भी।
हम्म हम्म करते चलो आंसर। बेटा ट्वेल्व ईयर से रह रहे हैं। क्या हो गया रंजीत जी, आपका कैसे गलत हो गया? आप जब गलत आंसर करते हो ना दिल को लगता है मेरे। ट्वेल्व इयर्स, देखो मेरी बात सुनो, मिरांडा तीन साल की थी जब वो आइलैंड पर पहुँचे हैं। प्रोस्पेरो और मिरांडा को अब वहाँ पे रहते हुए बारह साल हो गए। तो इस टाइम पर मिरांडा की उम्र हो गई है पंद्रह साल जब वो ब्याई जा रही है किससे, अपने फर्डिनेंड से, ठीक है। तो फर्डिनेंड के साथ जब मिरांडा की अब वो इनका लविंग सीन चल रहा है तब मिरांडा फिफ्टीन इयर्स की है, क्योंकि बारह साल आइलैंड पे हो गए हैं, तीन साल की तो वो थी जब वो पहली बार आइलैंड पे पहुँचे थे। तो इस टाइम पर मिरांडा की उम्र पंद्रह साल है और जब प्ले शुरू होता है मिरांडा की उम्र तीन साल थी, पर आइलैंड पे पहुँचे हुए बारह साल हो गए। ये मैथ है, इसको प्लस माइनस करके देख लो, बारह प्लस तीन पंद्रह। हम्म What was poor Yorick in Hamlet? Yorick कौन था हैमलेट में, बताइए। इसका स्कल मिलता है ना, याद करो, स्कल की फोटो भी दी हुई है आपको। योरिक कौन था? जेस्टर, एक्टर, ग्रेव डिगर और सोल्जर। जी करते चलो आंसर। यस, कौन था? एक जेस्टर था। जेस्टर का मतलब एक जोकर था, ये एक कोई फनी कैरेक्टर था, ठीक है। यस, धर्म, अ, रविंदर जी गलत है आपका। Who among the heroes of Shakespearean plays has been described as melancholic and a neurotic having Oedipus complex? Melancholy है, दुख है उसे अपने, किस चीज का दुख है मैं यहाँ पर बताऊँगी नहीं। उसको कुछ न्यू-, अ, न्यूरोटिक प्रॉब्लम है यानी कि मैडनेस है, उसमें इडिपस कॉम्प्लेक्स भी है। अब मैं सच बात बताऊँ, आप लोग सिर्फ इडिपस कॉम्प्लेक्स देख के आंसर कर रहे हो ना, है ना, चोर हो एक नंबर के, क्वेश्चन चुरा लिया। हैमलेट आंसर तो ठीक है इसका, बट अगर इडिपस कॉम्प्लेक्स ना लिखा होता ना तो यहाँ से भी गेस हो जाता है कि मलंकली कौन था, किसको दुख है, अपने फादर, फादर की डेथ नहीं हुई उसके, हैमलेट के, तो उसको फादर की मौत का दुख है। न्यूरोटिक, उसमें मैडनेस किसमें थी, हैमलेट में थी, ठीक है जी। चलो वो तो इजी कर दिया क्वेश्चन वो डाल के, एडिपस कॉम्प्लेक्स वर्ड डाल के। He was the man of who of all modern and perhaps ancient poets had the largest and, and most comprehensive soul. अब यहाँ पे ये क्वेश्चन बहुत बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। ये बी और सी आंसर तो कोई भी नहीं कंफ्यूज होता, सिर्फ ए और डी में खो जाते हैं। अच्छा, अगर डॉक्टर जॉनसन लिखा होता तो उसमें भी फिर कंफ्यूज हो जाते कि हाय डॉक्टर जॉनसन ने बोली थी ये लाइन, ड्राइडन ने या बेन जॉनसन ने, है ना। तो इसमें जरूर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ये किसने कही थी ये लाइन कॉम्प्रिहेंसिव सोल वाली।
इसका आंसर करो, एक मिनट मेरे को बेल बजी है, गेट खोलना है। हाँ जी, तो ये लाइन कही थी राज्य ड्राइडन ने। किसने कही थी ये लाइन? ड्राइडन ने कही थी। देखो मेरी बात सुनो, अब इसका एक वर्क आया था अपना, अ, वो कौन सा था, essay of dramatic poesy. Date बताओ जल्दी जल्दी, एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी कब आया था, डेट बताओ जल्दी से। अच्छा, अब ये एसे आया इसका, इस एसे में इसने क्या बोला था, मॉडर्न क्रिटिक अच्छे हैं या एंशिएंट क्रिटिक अच्छे हैं? तो इसने मॉडर्न और एंशिएंट राइटर्स की, क्रिटिक्स की इसमें बहस की है। अगर आपने ये एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी पढ़ा है तो उसके अंदर इसने ये टॉपिक छेड़ा था मॉडर्न और एंशिएंट पोएट्स का, मॉडर्न और एंशिएंट क्रिटिक्स का, इंग्लिश राइटर्स और फ्रेंच राइटर्स का, है ना। तो इसमें इसने क्या बोला था कि एंशिएंट्स हैं वो गुड हैं, ये चीजें बात हुई थी। तो इसमें वो यही बोला, देखो मॉडर्न लिखा आ गया, कह रहे सारे मॉडर्न और एंशिएंट पोएट्स में से जिस जो सबसे बड़ा है, जो सबसे बड़ा है वो कौन है, शेक्सपियर है। ये बात क्या है, किस लिए रहा है वो, शेक्सपियर के लिए बोल रहा है ये, ठीक है, कि शेक्सपियर में तो सारे मॉडर्न और एंशिएंट दोनों ही समा जाते हैं, ठीक है। तो ये ड्राइडन ने कही थी, 1711 में नहीं आया था, 1668 में आया था work essay of dramatic poesy. चलो अगला करो, which character in Hamlet utters the line something is rotten in the state of Denmark. अब यहाँ पर डेनमार्क आ गया तो यानी कि हैमलेट प्ले में से लाइन आई है, वो तो चलो ऊपर भी बता दिया, बट यहाँ डेनमार्क से भी आपको पता चल जाना चाहिए क्योंकि डेनमार्क की सेटिंग हैमलेट में है। प्रिंस ऑफ डेनमार्क इसका सब टाइटल है, आपको पता होना चाहिए ये चीज़। अब ये फर्स्ट लाइन है, शुरू होते ही प्ले ये चीज़ आ जाती है कि समथिंग इज रॉटन, कि यानी कि दया कुछ तो दाल में काला है, कुछ तो खराबी चल रही है। तो ये लाइन किसने बोली थी? भेड़ चाल मत चला करो राज्य, अपना दिमाग लगाओ। किसने कही थी? ओपनिंग कौन कर रहा है हैमलेट प्ले में? बेटा आपका बहुत जल्दी मैं फिर से शेक्सपियर करवाने वाली हूँ, बहुत जल्दी। आप शेक्सपियर ना भूल गए हो, 2-3 महीने हो गए ना शेक्सपियर किए को, मुझे लगता है अब आप सारा शेक्सपियर खत्म हो गया आपके माइंड से, रिमाइंड करवाना पड़ेगा फिर से। Very good Ranjeet, yes. Marcellus किसने कही थी लाइन? मार्सेलस ने कही थी।
ओपनिंग लाइन कौन दे रहा है आपको? नोट्स में सारी चीजें दी गई हैं, फिर भी गलत करते हो। शेक्सपियर पढ़ नहीं ना रहे। मैं आपको क्या बोलती हूँ कि जो राइटर मैं करवा रही हूँ वो तो आपको करके सोना ही है रात को। रात होते ही वो राइटर तो आप पढ़ोगे, मेरे साथ रात को क्लास चल रही है, आप वो राइटर मेरे साथ पढ़ रहे हो। सुबह उठ के वो राइटर को आप लिखोगे, लिखोगे इसको। लिखने के बाद जब आपका ये राइटर रेडी हो जाए उसके बाद तो पूरा दिन खाली पड़ा है, शाम तक पाँच बजे तक क्या करते हो? राइटर तो एक डेढ़ घंटे में लिखा जाता है, उसके बाद क्या करते हो? पूरा दिन वेलिया मारते हो। तो पूरा दिन बैठ के कोई पुराने राइटर उठा लिया करो ना। सारे नोट्स आपके पास हैं, सारी पीडीएफ्स आपके पास हैं, हर चीज़ वीडियोस हर चीज़ दी हुई है, MCQs दिए हुए हैं, क्यों नहीं पुराने राइटर उठाते? अभी तक आपने क्यों नहीं फिर से शेक्सपियर उठा के एक बार रिवाइज कर लिया, मुझे बताओ। जब मैं कहूंगी तभी करोगे? अपना फ्री टाइम क्या बाजार घूमने में लगाते हो आप, या ये टिकटॉक और इंस्टाग्राम यही चलता रहता है आपका? बैठ के शेक्सपियर क्यों नहीं करा अभी तक? कैसे गलत आंसर आ रहे हैं आज? बहुत जल्दी दोबारा से शेक्सपियर होमवर्क में मिलने वाला है, तो इससे पहले आप शेक्सपियर अपना प्रिपेयर करके रखो। ऐसा नहीं कि अब एग्जाम डेट पास आने वाली है, अब फॉर्म निकलने वाले हैं, तो अब आप लोग अब गलत नंबर लेके आ रहे हो, खराब नंबर लेके आ रहे हो क्लास में। अब बताओ, life is but a walking shadow, ये लाइन कहाँ पर आती है? Signifying nothing, full of sound and fury. Hmm, Macbeth की लाइन है एक्ट फाइव सीन फाइव। कौन कहता है line life is but a walking shadow? ये लाइन बोली किसने है? बोली, अच्छा स्पोकन ही पूछा गया है, किसने बोली है यही पूछा गया था ऊपर। मैकबेथ ने ही बोली है ये लाइंस, ठीक है। उसमें ये नहीं आ जाए कि लेडी मैकबेथ बोल रही है, ये मैकबेथ जो मेल मेंबर है, मेल मैकबेथ है जो, वही बोल रहा है, उसकी लेडी ने नहीं बोला। बल्कि ये लाइन बोली भी तब गई थी जब लेडी मैकबेथ की डेथ हो जाती है, उसके दौरान ही ये लाइंस उसने बोली थी। अब आगे का क्वेश्चन आ गया, who authored the long essay commenting on the porter scene in Macbeth. अब अगर आप लोगों ने मेरे साथ कल या परसों की क्लासेस लगाई हैं, उसमें भी मैंने आपको एक क्वेश्चन डाला था जिसमें मैंने बोली थी ये चीज़ कि इस वाले राइटर ने ना पोर्टर सीन के ऊपर ये एक एसे दिया है। किसने दिया है वो पोर्टर सीन के ऊपर एसे, बताइए। हम्म, बहुत बढ़िया, थॉमस डी क्विंसी ने। और एसे का नाम कौन बताएगा? कौन बताएगा एसे का नाम?
वेरी गुड, बताइए बताइए। Very good Chandu, on knocking at the gate in Macbeth, बहुत अच्छे। Which of the following works of William Shakespeare is written in six line stanza and shows decided signs of immaturity? अब इंसान में इमेच्योरिटी कब होती है? जब उसने कुछ नया नया काम लिखा होता है। तो इसमें से कौन सा वर्क ऐसा था जो उनका अभी नया नया ही पॉपुलर हुआ था, मार्केट में नई नई चीज लॉन्च हुई है, तो उसमें इमेच्योरिटी है क्योंकि अभी लिखने का स्टाइल कम ही था उनका। यस, वीनस एंड एडोनिस, ये सिक्स लाइन स्टांजा है जिसको हम सेस्टेट भी बोलते हैं, सेस्टेट में लिखा गया था ये जी। इमेच्योरिटी की उनके ये शो करता है कि अभी इतना अच्छा ये नहीं लिखा गया था। चलिए, which of the following plays by Shakespeare is not classified as a Roman play? अब नॉट लिखा हुआ है, फटाफट गलत टिक मत कर देना कि इनमें से कौन सा रोमन प्ले नहीं है। पेपर में मैं बार-बार बोलती हूँ ये चीजें कि नोट जब भी लिखा हो तो ध्यान देना है, जब भी सेंटेंस सामने आ जाए ना तो ऐसे सेंटेंस को घूर के पढ़ा करो कि हाय भाई इसमें नोट तो नहीं लिखा हुआ कहीं पे, कहीं पर एक्सेप्ट वर्ड तो नहीं लिखा। एक क्वेश्चन को ना दो बार पढ़ लिया करो, आपके पास इनफ टाइम होता है। बाद में आपने वेले बैठना इधर उधर मुंह उठा के कि ओए तूने कर लिया पेपर, ओए तूने कर लिया इसका आंसर, मतलब मुझे इतना पता है ना जल्दी जल्दी आंसर कर लेते हो, उसके बाद फ्री बैठे रहते हो, मैम हम जाएं हमने कर लिया, मैम हमारा पेपर ले लो हम जाएं। उससे अच्छा ये चीज़ होती है कि एक सेंटेंस को दो बार पढ़ लो, सारी सारी ऑप्शनें पढ़ लो, चाहे आपको ऑप्शंस आती हैं फिर भी, ठीक है जी। तो इसका आंसर क्या आएगा? हैमलेट। हैमलेट जो था वो रोमन प्ले नहीं था, ठीक है। एंटनी क्लियोपेट्रा और जूलियस सीजर तो एक दूसरे का ही मतलब पार्ट है, क्योंकि जूलियस सीजर का ही नेक्स्ट पार्ट एंटनी क्लियोपेट्रा ही खुलता है। कोरियोलैनस भी रोमन प्ले है। हैमलेट कहीं से भी रोम की कोई बात ही नहीं आती इसमें। हाँ जी प्रीत कमल जी, थोड़ा दिन ही खराब है। In the first folio edition of Shakespeare's dramas, which play was omitted? अब फर्स्ट फोलियो कब आया था इसका? सबसे पहले तो यही क्वेश्चन निकलता है, आपको आना चाहिए शेक्सपियर का फर्स्ट फोलियो कब आया था, फर्स्ट फोलियो किसने दिया था, फर्स्ट फोलियो का प्रीफेस किसने दिया था। ये सारी चीजें टू द पॉइंट आपको पता होनी चाहिए। यस बिल्कुल ठीक, पेरिकल्स जो था ओमिट कर दिया गया था। यस 1623 में आया था, बहुत बढ़िया। प्रीफेस किसने दिया था जल्दी बताओ। हम्म, प्रीफेस किसने दिया था?
Very good Vivekananda ji, Ben Jonson ने, बहुत अच्छे। Which of the following works by William Shakespeare is a pastoral romance? अगर लड्डू क्वेश्चन मिला तो ये मिलने वाला है। बेटा लाइक नहीं मिल रहे हैं मेरे को बिल्कुल भी, गलत बात। कितने व्यूअर्स हो और कितने लाइक्स हैं, और जो स्टूडेंट साथ साथ रिप्लाई नहीं कर रहे हैं ना, वो गलत बात है उनकी बहुत। अगर आप पार्टिसिपेट नहीं करोगे तो आपके माइंड में चीज़ें नहीं बैठेंगी। एक ऐसा होता है ना कि गेम, ये गेम ही तो है, एक सामने आपके वीडियो गेम है, फटाफट क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको फटाफट रिप्लाई करना है। Yes, as you like it. अभी तो हम कोई ज़्यादा बातें भी नहीं करते हैं, आपको पता है और भी बहुत अकेडमीज हैं मार्केट में, यूट्यूब पे करवाती हैं काम, आधे से ज़्यादा उनकी बातें होती हैं। चालीस चालीस क्वेश्चन तो दो दो घंटे में करवाए जाते हैं और मैं यहाँ पे चालीस मिनट में चालीस क्वेश्चन लेके आती हूँ। AC Bradley's Shakespearean tragedy consist of, बताइए। एसी ब्रैडले ने शेक्सपियरियन ट्रेजेडी लिखा था, उसमें कितने लेक्चर्स दिए थे? 23, 12, 16 और 10। आंसर करिए फटाफट जी, करते चलो आंसर। हाँ जी, हेलो रजत चावला। अच्छा आपको नहीं आता। और एक बार दो तीन बच्चे और आंसर करो जरा, मैं एक बारी अंदाजा तो ले लूं कि शेक्सपियर बिल्कुल ही मतलब भूल गए हो। टेन लेक्चर्स लिए थे, कितने लिए थे? Ten lectures. हम्म, टेन लेक्चर्स। 1904 में आया था उनका ये वर्क, टेन लेक्चर्स थे। पता नहीं मतलब शुरू शुरू की ना डांट भूल गए हो लगता है। Which of the following books marks the beginning of Shakespeare's success? Question नहीं समझ आया। एसी ब्रैडले ने वर्क दिया था शेक्सपियरियन ट्रेजेडी, उसमें कितने पार्ट थे, कितने लेक्चर्स थे? दस लेक्चर्स थे। अब शेक्सपियर का सक्सेस किससे हुआ था? Love Labour Lost, Merchant of Venice, Venus and Adonis, sonnets. बताइए। तभी कहती हूँ भेड़ चाल मत चला करो, अपना दिमाग लगाया करो। शेक्सपियर का बिगनिंग बिगनिंग में, शुरू में ही उन्होंने कुछ लिखा और उन्हें सक्सेस मिल गई थी। क्या लिखा था उन्होंने?
जी, वीनस एंड एडोनिस, बहुत अच्छे रंजीत। बाकी सारी नलायक जनता है, सबको कुट पड़नी चाहिए जब तक मतलब आप ऑफलाइन मेरे सामने नहीं ना आते। ये ऑनलाइन का बड़ा फायदा है आपको कि हाँ भाई ठीक है, भूल गए तो क्या हो गया, एक सॉरी बोल देंगे। यही पास बैठे होते ना, ਸੌ ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ, ਇਹੀ ਪੈਨ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪੈਣਾ ਸੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਡੰਡਾ ਰੱਖਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਕੋਲੋਂ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕੁੱਟਣਾ ਸੀ ਫੜ ਕੇ। ਸਾਰੀ ਮਿੱਟੀ ਪਲੀਤ ਕੀਤੀ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦੀ। याद करो वो दिन जब शेक्सपियर पे 18-19 दिन लगवा दिए थे मैंने, याद कर लो वो दिन। पक गए थे मैडम, बस हाथ जुड़ा लो, शेक्सपियर और नहीं करना, हमें तो रट गया, बस हमें तो रट गया। यही थे ना आप लोग, यही बोलते थे ना प्रीत कमल जी? हाँ जी धर्मपाल जी, मैडम हमें तो रट गया शेक्सपियर, अब और मत करवाना, बस करवा दी थी आपकी और फिर भी गलत। फेरीज पक किसमें आता है? मिड समर नाइट्स ड्रीम में। आउट आउट ब्रीफ कैंडल, अब ये लाइन कहाँ आती है? आउट आउट ब्रीफ कैंडल, दोबारा नहीं ना पढ़े, वही बात है, अगर चीज दोबारा नहीं पढ़ोगे, अवेले टाइम मार्केट की सैर करके आया करो। आपको जो थोड़ा सा फ्री टाइम मिल जाता है ना, आपको होता है कि ठीक है मैम ने जो होमवर्क दिया था हमने कर लिया, अब हम फ्री हैं। अरे जब तक आपका पेपर नहीं हो जाता फ्री नहीं हो, जब तक नौकरी नहीं लग जाती आपको पढ़ते रहना है। यही वो दिन है आपको याद आएँगे कि हाँ जी मेहनत करी थी, आज सैलरी खन खन बज रही है हर महीने अकाउंट में। यही दिन ही तो है मेहनत के। फिर देखते रहना, अरे वाह भाई मैं तेरा हो गया क्लियर, नहीं मेरा नहीं होया, क्यों क्यों नहीं होया तेरा, तू भी तो मैम कोलों पढ़दी सी, मैं ना रिवीजन ही नहीं करदी सी, ओवर कॉन्फिडेंट सी कि हाँ भाई एक बारी पढ़ लिया मैं तो बहुत माइंड दी शार्प आ, मैंने तो आ जाऊगा। एक बार चीज पढ़ने से कभी नहीं आती है, क्लास में रेगुलर आना पड़ता है, रेगुलर चीजों को बार बार पढ़ना पड़ता है। कितनी बार चीजें बोलती हूँ मैं कि अगर एक राइटर कर लिया उसे बंद करते टाइम दूसरा उसके साथ का राइटर रात को पढ़ के सोया करो। Macbeth is a play about, अच्छा आउट आउट ब्रीफ, ब्रीफ कैंडल अभी समझाया नहीं ना, मैं समझा देती हूँ, पहले इसका आंसर करो। जब दूसरों के अकाउंट में सैलरी खनकी की आवाज जब आपके दिमाग में गूंजेगी ना, फिर अगली बार और गुस्सा चढ़ेगा आपको पढ़ने में। ये गुस्सा ही होता है जो इंसान को कामयाबी दिलाता है। जब इंसान में फायर ना हो ना, है ना पुष्पा, जब फायर नहीं होती ना पुष्पा में तो फिर पुष्पा भी फेल हो जाता है। तो फायर लेके आओ अपने अंदर।
यस, रेजिसाइड, राजा का मर्डर हुआ था, राजा का नाम था Duncan. Out out brief candle को बेटे आप भूलोगे नहीं, ये जो हमारी लाइन है ना, life is but a walking shadow, है ना, full of sound and fury वाला जो पूरा पैराग्राफ सा है, उसकी जो स्टार्टिंग लाइन है, पहली लाइन यहीं से ही शुरू होती है, आउट आउट ब्रीफ कैंडल, और फिर जाके पूरी लाइन शुरू होती है। इसी में ही टुमारो टुमारो वाली जो कोट है उसकी, वो भी इसी में ही आती है। एक बिग, एक बहुत बिग ऐसे स्टांजा है, इतना बड़ा, 15-20 लाइनों का, शुरुआत आ-, यहीं से होती है, आउट आउट ब्रीफ कैंडल, और फिर आगे चल के फेमस लाइन है वो जो टुमारो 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 वाली, वो भी मैकबेथ की है। फिर आगे चल के life is but a walking shadow line भी मैकबेथ की है। फिर लास्ट लाइन है जो full of sound and fury, वो भी मैकबेथ की है। ठीक है, आउट आउट ब्रीफ कैंडल से शुरुआत होती है, तो ये चारों लाइनें मैकबेथ की ही हैं और एक ही पैराग्राफ से आई हुई हैं। ये वाला हो गया। What title did Macbeth originally have? ਆਹੋ ਪ੍ਰੀਤ ਕਮਲ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਫੂਕ ਨਿਕਲੀ ਪਈ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਹੋ ਜੋ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਬਸ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਨੂੰ ਮੈਮ ਹੋਮਵਰਕ ਦੇ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਐਨੇ 'ਚ ਫੂਕ ਨਿਕਲ ਗਈ। थेन ऑफ ग्लैमिस, क्या आंसर आएगा यार? हाँ जी शिवानी, आपका ठीक है, आपका ठीक है शिवानी। बाकी लोग ना सच्ची में मतलब आज तो आप लोगों ने मेरे को बहुत डिसअपॉइंट कर रखा है, बहुत ज्यादा। थेन ऑफ ग्लैमिस पहले उसका नाम था, वो जीत के आया था, जो जंग पे गया हुआ था, वॉर पे गया हुआ था, वो वॉर जीत के आया, तब वो उसका नाम ऑलरेडी then of Glamis था, पर बाद में, बाद में उसको काउडर और फीफे बनाया गया। पहले उसका नाम then of Glamis ही था। हम्म। ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਪ੍ਰੀਤ ਕੰਵਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਟੈਸਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਪਾਣੀ ਚੋਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪਾਣੀ 'ਚ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਡੁੱਬੇ ਪਏ ਹੋ, ਕੱਢਣਾ ਪੈਣਾ ਮੈਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਸ਼ਿਪ ਲੈ ਕੇ ਆਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੈਸਕਿਊ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਹੈ ਨਾ। ਓਸ਼ੀਅਨ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਡੁੱਬ ਚੁੱਕੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਿਪ ਲਿਆਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਰੈਸਕਿਊ ਸ਼ਿਪ, ਕਿ ਹਾਂ ਬਈ ਵਾਪਿਸ ਨਿਕਾਲੋ, ਡੁਬਕੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਪਏ ਨੇ। <laughs> ਦ पोटर सीन प्रोवाइड्स, अब पोटर सीन कहाँ पे था? मैकबेथ में था। ओ सॉरी, पोटर सीन हाँ मैकबेथ में ही था, ठीक है, मैकबेथ में था। मैकबेथ में ये सीन क्या चीज प्रोवाइड कर रहा है? कॉमिक रिलीफ। क्या कर रहा है? कॉमिक रिलीफ प्रोवाइड कर रहा है। Under the graveyard, under the greenwood tree who loves to lie with me. अब ये एक लाइन है, ये एक सॉन्ग है। पहले तो बताओ ये सॉन्ग आया किसमें था, कौन से प्ले में आया था, और अब बताओ ये सॉन्ग गाया किसने था।
एमियंस, सिल्वियस, फीबी और जैक्स, किसने गाया था ये सॉन्ग? बेटा जी आप लोग कब से मेहनत कर रहे हो सिर्फ इस चीज के लिए कि आपको गवर्नमेंट जॉब मिले, है ना। हर किसी को अपना मतलब इंडिपेंडेंट होना है, हर किसी को है कि हर महीने तनख्वाह आए हमारे अकाउंट में, इसलिए ही पढ़ रहे हो ना, नहीं तो आपको क्या लेना देना शेक्सपियर से। आपका भाई थोड़ी लगता है आप इसको पढ़ रहे हो कितने टाइम से। ये सारे जितने भी आपके सिलेबस में राइटर्स दे रखे हैं, इतनी माइंड को हेडेक दे रखी है, रोज रोज पढ़ना है, होमवर्क मिला है, है ना। आप इसीलिए पढ़ते हो ना, सैलरी चाहिए। तो उसी सैलरी की चाह में ही रोज रात को दो से तीन राइटर्स को रिवाइज करो सोते टाइम पे, और एक नया राइटर जो करवाती हूँ वो करो। नहीं पुराना उठाओगे तो भूल जाओगे। जैसे अभी ये वाला आंसर सबने गलत दिया है, एमियंस आएगा आंसर। एक बार मैं चेक कर लूं, रुक जाओ, मुझे तो एमियंस लग रहा है, फिर भी सी एमियंस ही है भाई, एमियंस है, एमियंस। मतलब आप लोग इतने कॉन्फिडेंटली आंसर गलत करते हो ना, मैं तो खुद ही परेशान हो जाऊं। एमियंस, एमियंस ने गाया था बेटा। जैक्स ने तो वो दिया था ना सेवन स्टेजेस ऑफ, कि सेवन एजेस था कि सेवन स्टेजेस था, सेवन स्टेजेस ऑफ मैन, है ना। चलो, Hamlet's question to be or not to be means. अब आपको पता है हैमलेट की ये फेमस कोटेशन है, ये एक सोलिलोक्वी बोलता है। <laughs> हाँ जी प्रीत कमल जी सही बात है। ये वाला जो गलत आंसर देने वाला कॉन्फिडेंस है ना, ये गलत रख, अ, ये पेपर के लिए यूज मत करना। इतने कॉन्फिडेंटली गलत टिक करते हो कि सामने बैठा टीचर भी सोचे ओहो मैं ही तो गलत नहीं हूँ, कहीं मेरा ही माइंड तो नहीं डिस्ट्रैक्ट हो गया। यस yes, वो परेशान है कि मैं जीऊं या मरूं, वो सुसाइड करने की सोचता है तब, ओ सॉरी, वो उसका मर्डर करने की सोचता है पोलोनियस का। Shylock is a character in, अब शाइलॉक कहाँ पर मिलता है? ट्वेल्थ नाइट में, Merchant of Venice, Jew of Malta, Comedy of Errors. Ji Claudius, हाँ क्लॉडियस को मारने के लिए, sorry Claudius. Yes, Merchant of Venice में शाइलॉक है, पोर्शिया है, और कौन थे, एंटनी है, और वो वो पोर्शिया का वो बंदा कौन है, जाता है उससे कास्केट खोलता है, है ना, लेड की कास्केट खोलता है, कौन था वो, बी से नाम था उसका, बसैनियो? हाँ जी बसैनियो। अच्छा, ज्यू ऑफ माल्टा में जो ज्यू है उसका क्या नाम था? बैराबस। क्योंकि पेपर में सेम ऑप्शंस के साथ, सेम ऑप्शन के साथ ये लिखा आ जाता है कि बैराबस ज्यू कहाँ पर था, तो ज्यू ऑफ माल्टा में बैराबस ज्यू था। और शाइलक ज्यू कहाँ पर था? मर्चेंट ऑफ वेनिस में। Uh, who is the author of the line Tiger's heart wrapped in player's hide about Shakespeare? अब शेक्सपियर के लिए लाइन किसने कही? Tiger's heart wrapped in a player's hide. अब प्लेयर्स हाइड क्यों बोला था शेक्सपियर को? क्योंकि शेक्सपियर एक एक्टर था, स्टेज प्ले करता था। ये लाइन किसने कही थी? Very good, very good, Robert Greene ने। किसने कही थी ये लाइंस? रॉबर्ट ग्रीन ने कही थी। It is believed that Shakespeare was found guilty of deer poaching in the garden of. अब आपको पता है शेक्सपियर एक टाइम पर लंदन छोड़ के भाग गया था। सारी स्टोरी आपको करवाई हुई है, बायोग्राफी की वीडियो देख लो एक बार अगर पहली बार चैनल पर आए हो तो। उसमें बताया है पूरी तरह से कि किस तरीके से डियर पोचिंग के टाइम पर उसको लंदन छोड़ना पड़ा था। तो किसका गार्डन था वो? यस, थॉमस लूसी का। सलमान खान ने भी डियर पोचिंग करी थी ना राजस्थान में, अभी तक बेचारा फंसा हुआ है। वही सीन था शेक्सपियर का भी, डियर पोचिंग का केस चल पड़ा था इस पे। हम्म, अब आगे चलो। Fear no more the heat of the sun nor the furious winter's rages. अब ये लाइन कहाँ पर आती है? Cymbeline, Midsummer Night Dream, King Lear या हैमलेट? कहाँ पर मिलेगी आपको ये लाइंस? मेरी क्लास को बब्बा शेयर कर दिया करो थोड़ा बहुत, हैं आपके सोशल मीडिया हैंडल्स तो बहुत सारे बने होंगे, कोई इंस्टाग्राम, कोई टेलीग्राम, कोई अपना फेसबुक, व्हाट्सएप स्टेटस, जरा डाल दिया करो, हैं कोई चार बच्चे जुड़ जाएं हमारे साथ। इतना बुरा भी नहीं पढ़ा रही मैं, मैं आपके लिए इतने सुंदर सुंदर क्वेश्चंस बना के लेके आती हूँ, कुछ तो नया सीखते ही हो ना आके। थोड़ा सा शेयर कर दिया करो चैनल को, कुछ कमेंट लाइक कुछ तो दिया करो। अब ये लाइन बताओ कहाँ पर आई थी? अब चुप्पी क्यों छा गई? चलो अब जे भेड़ चाल करो, सब सब भेड़ चाल करेंगे, जल्दी आंसर कर दो सारे। अच्छा कौन कौन नकल करके आंसर कर रहा है या सच्ची में आता है ये बता दो अब। Thank you Rinki ji.
Yes, A option Cymbeline. क्या है? सिम्बलिन। <laughs> सही खेल गए प्रीत कमल जी। यस, सिम्बलिन। और यही सेम लाइंस, यही टू जो कपलेट्स हैं, ये, ये सेम कपलेट और कहाँ पर आपको मिलेगा? वर्जीनिया वुल्फ का नॉवल है अपना, अ, मिसेस डैलोवे, उसमें भी जब डैलोवे मार्केट में जा रही है तो वहाँ पर भी एक दिन का ही इसमें, अ, टाइम दिखाया हुआ है मिसेस डैलोवे में भी, उसमें भी शुरू शुरू में ये लाइंस आ जाती हैं, fear no more the heat of the sun. Hmm, चलो, character of Shakespeare plays is a book of criticism written by. अब ये, अ, पूरी बुक का नाम है, ये बुक किसने लिखी है शेक्सपियर, शेक्सपियर्स प्ले के कैरेक्टर्स के बारे में, कैरेक्टर्स ऑफ शेक्सपियर्स प्ले। हाँ जी, डैलोवे की डेट बिल्कुल ठीक है मुस्कान, 1925। बताइए, Charles Lamb, William Hazlitt, S T Coleridge, Thomas De Quincey. Answer करिए, characters of Shakespeare's play. Answer करिए जल्दी जल्दी। कौन अपना दिमाग लगाएगा, कौन भेड़ चाल चलेगा? यस, विलियम हैजलिट। क्या आंसर आएगा? विलियम हैजलिट। बेटा चार्ल्स लैम ने कैरेक्टर्स के ऊपर नहीं लिखा था, कैरेक्टर्स के ऊपर नहीं लिखा था। शेक्सपियर के प्लेज उसने दिए थे, कॉमेडीज और ट्रेजेडीज उसने बच्चों के लिए लिख दी थी। बच्चों के लिए मतलब कहानियाँ बनती हैं ना, स्कूल बुक्स लगी होती हैं, अ, पांचवी छठी क्लास के लिए, जो, अ, हैमलेट बना के दिया होगा बुक्स में, और जो मैकबेथ दिया होगा पांचवी छठवीं के बच्चों के लिए जो, ठीक है। तो उसने चार्ल्स लैम ने बच्चों की बुक लिखी थी शेक्सपियरियन प्लेज की, कैरेक्टर्स के बारे में हैजलिट ने बात की है। हाँ जी शंकर आनंद जी, ਮੈਂ ਠੀਕ ਹਾਂ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਸੀ ਮੈਮ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਕਿ ਮੰਮੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋ, ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਚਲੋ, good friend for Jesus sake forbear to dig the dust enclosed here, blessed be the man that spared these stones, and cursed be he that moves my bones. Hmm, yes, बिल्कुल ठीक। ये शेक्सपियर की कबर पे ये लाइनें लिखी हुई हैं। हम्म, हाँ जी, तो शेक्सपियर की ये लाइंस हैं, शेक्सपियर के ग्रेव पे ये लाइंस लिखी हुई थी उनके एपिटाफ पर।
और ये लाइन पे उन्होंने बोला कि श्राप लगेगा उन सबको जो मेरी कब्र खोदेगा और इसमें कब्र में किसी और की लाश को अगर दफनाया जाएगा, ठीक है। तो उन्होंने बोल दिया था कि जीसस सेक, भगवान के लिए मेरी कब्र कोई नहीं खोले, इसके आसपास की मिट्टी को कोई नहीं, अ, वो छेड़े, ठीक है, और मेरी बोन्स को बख्श दो, मेरी बोन्स को मत निकालना इस कब्र से। तो ये बात हुई है शेक्सपियर के बारे में, क्योंकि देखो कितनी कब्रों में कितनी लाशें जाएँगी, बार-बार कब्र खोदनी पड़ती है ना दूसरे की बॉडी डालने के लिए। तो उसने बोला कि मेरी कब्र मत खोदना कभी भी। Shakespeare addresses the theme of sonnets. अब सोनेट्स की क्या थीम थी? अब उस बंदे ने 154 सोनेट्स जो लिखी हैं उसमें कुछ तो थीम सोच के लिखा होगा ना, तो कौन सी थीम के बारे में बात हो रही है? आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हुआ त्रिशा जी, इसलिए नहीं आता होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके ना ऐसे घंटा सा बना होता है वो, कि क्या बना दिया मैंने, न लिख दिया पंजाबी का <laughs> तो वो बेल जो भी बनी होगी ना, उस बेल को प्रेस कर लो, बेल आइकन प्रेस करोगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलने वाला है। Yes, love, beauty, time and loyalty. Love के बारे में बहुत सारी सोनेट्स हैं, ब्यूटी के बारे में, टाइम और लॉयल्टी के बारे में। चलो, in the Tempest Prospero frees Ariel from which Sycorax but has enslaved. Enslave किसको कर लिया? साइकोरेक्स विक्स को, अ, साइकोरेक्स विच को छोड़ के किसको बंदी बना लिया था प्रोस्पेरो ने? एरियल को। अच्छा, एरियल को छुड़वा के साइकोरेक्स से किसको बंदी बनवाया था? ये बात है, वो ऊपर का सेंटेंस नहीं पढ़ा मैंने। प्रोस्पेरो ने एरियल को फ्री करवा के कैलिबन को बंदी बना लिया था। बहुत अच्छे। साइकोरेक्स की मम्मी है ये साइ-, अ, कैलिबन, कैलिबन मतलब साइकोरेक्स का बेटा है। The basic theme of the Tempest is, जल्दी से आंसर कर दो, चार क्वेश्चन रह गए हैं। बेसिक थीम क्या है? Revenge, revenge and freedom, freedom, forgiveness and freedom. Very good, D option forgiveness, क्योंकि प्रोस्पेरो ने बाद में अपने सारे भाइयों को माफ कर दिया था और फर्डिनेंड और मिरांडा की शादी के लिए भी मान गया था। In Shakespeare's Macbeth who is Ross referring to? अब रोस किसको बोल रहा है? बिलोना's ब्राइड ग्रूम, कि बिलोना का तुम पति हो, बिलोना का तुम दुल्हा हो। किसको रोस ने बिलोना का दुल्हा बोला है? जो बिलोना थी वो कौन है? गॉडेस ऑफ वॉर, ठीक है, गॉडेस ऑफ वॉर। तो उसने बोल दिया कि तुम तो बिलोना के हस्बैंड हो, यानी कि तुम गॉड ऑफ वॉर हो। एक तरीके से यही मतलब हो गया ना कि तुम अगर बिलोना के हस्बैंड हो तो तुम गॉड ऑफ वॉर हो। तो ये रोस ने किसको बोली थी ये चीज? मैकबेथ को बोली थी, क्योंकि अभी अभी मैकबेथ वॉर जीत के आया है और मैकबेथ शुरू में कौन था? Then of Glamis था। अच्छा, अब then of Glamis के बारे में मैं थोड़ा सा समझाऊँगी, फिर आपको वो भूलेगा नहीं कभी। पहले दो क्वेश्चन का आंसर कर दो। Who called Hamlet a dramatic failure, यानी कि आर्टिस्टिक, आर्टिस्टिक, आर्टिस्टिक फेलियर, किसको बोला था? किसने बोला था? यस, टी एस एलियट ने बोला था। हिज लाइफ वॉज, अब ये क्वेश्चन ना सारी जनता गलत करने वाली है, क्योंकि ये क्वेश्चन आप हर बारी गलत करते हो। आपको मतलब चीज़ें पड़ती नहीं है ना दिमाग में कि मैम ने डांटा हुआ है इस क्वेश्चन के बारे में, आपने गलत करना ही है, तो करना शुरू करो फिर गलत आंसर। कौन सा क्वेश्चन नंबर बनेगा ये? 39 नंबर का आंसर करो फटाफट, गलत आंसर कर दो भाई। 39 लिख के गलत करना ताकि मुझे हैरानी ना हो। 39 लिख के आंसर गलत करो, मुझे पता है सबने गलत ही करना है। हम्म, करते चलो करते चलो, देख रही हूँ मैं। शुक्र है, मतलब फिर मैं यही कॉन्फिडेंस रखूँ ना एग्जाम के लिए भी कि ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਫੇਲ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਓ, ਹੈ ਨਾ? ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ। ਮਾਰਕ ਐਂਟਨੀ ਔਨ ਬਰੂਟਸ। ਇਹ ਨਿਤਿਕਾ ਨੇ ਬਸ ਕੁੱਟ ਖਾਣੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤਾਂ। ਨਿਤਿਕਾ, ਪ੍ਰੀਤ ਕੰਵਲ ਤੇ ਧਰਮਪਾਲ ਜੀ ਤਿੰਨੋਂ ਮਤਲਬ ਖੁਦ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚਾਂਟਾ ਲਾ ਲਓ, ਬਸ ਮੇਰਾ ਚਾਂਟਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਖੁਦ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮੂੰਹ ਤੇ ਰੱਖ ਲਓ ਪਲੀਜ਼, ਤੇ ਸ਼ਰਮ ਨਾਲ ਡੁੱਬ ਜਾਓ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ। Mark Antony on Brutus, Brutus के बारे में बोला है हिज लाइफ वॉज, अब देखो ब्रूटस मर चुका अब, ठीक है, तो उसके लिए बोल रहा है हिज लाइफ वॉज जेंटल। वो कितना अच्छा था ब्रूटस, रोम वालों के लिए अच्छा सोचता था। दिस वॉज अ मैन, कि यही वो अच्छा इंसान है ब्रूटस जो मारा गया। मार्क एंटनी ने ये लाइन बोली थी। Where was Hamlet studying when he was summoned to Denmark on the death of his father? अब वो हैमलेट को बुलाया गया ना कि घर आ जा, पीछे से फादर की डेथ हो गई है, तो डेनमार्क में वो कहाँ पर था? वो डेनमार्क आया था कहाँ से, कहाँ पढ़ रहा था वो? लगा लिया धर्मपाल जी, अच्छी बात है। प्रीत कंवल जी और नितिका ने एक एक ਚੰਡ लगाई कि नहीं ਮੂੰਹ ਤੇ, ਕਿ ਮੈਂ ਹੀ ਆਵਾਂ ਫਿਰ? ਮੈਂ ਆ ਗਈ ਨਾ ਤਾਂ ਜੁੰਡਾ ਜੁੰਡੀ ਕਰ ਦਾਂਗੀ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਮੈਡਮ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਜੁੰਡਾ ਜੁੰਡੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਆਹੀ ਲਾਈਨਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿ ਮੈਮ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁੱਟਣਾ ਸੀ। ਗਲਤ ਆਨਸਰ ਤੇ ਤਾਂ ਕੁੱਟਣਾ ਹੀ ਹੈ। ਠੰਡ ਹੈ, ਆਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਲਿਆਂ ਲਈ ਠੰਡ ਹੈ, ਗਲਤ ਆਨਸਰ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ। ਯੈਸ, जर्मनी। चलो खत्म, मम, फिनिश, टाटा बाय बाय। अच्छा एक बीच में कौन सा करवाना था मुझे, थेन ऑफ ग्लैमिस वाला ना, कहाँ गया थेन ऑफ ग्लैमिस, ये रहा। अब ये देखो, ये आपको क्यों भूल जाता है कि मैकबेथ जो था वो थेन ऑफ ग्लैमिस था पहले। इसको ग्लैमिस को क्या याद करोगे, ग्लैमर, ठीक है। काउडर से कैसे याद करोगे कि कावर्ड, ठीक है। फिफे को कैसे याद करोगे, फायर से। अब ये चीजें याद करने का तरीका सुन लो एक बार, भागना नहीं क्लास में से, सुना रही हूं कोई चीज, सुन लो। अब देखो, अब वो बंदा वॉर जीत के आया है, तो that means अपने साथ क्या लेके आया वो, ग्लैमर, ठीक है। यानी कि वो ग्लैमरस मैन है, अच्छा खासा बढ़िया उसने, अ, वॉर जीती है, तो वो पहले क्या था, ग्लैमर था, अच्छा खासा इंसान था। पर जब परियां आ गई, वो तीन विच, परियां तो नहीं कहेंगे, तीन विचीज ही हैं वो जो उसकी विश पूरी करने वाली हैं। तो तीन विचीज ने जो प्रोफेसी की है, है ना, कि तेरे साथ ये सब होगा, तो तीन विचीज ने क्या बोल-, बोला कि तुम काउडर और फिफे बनोगे। तो काउ, काउडर से आप याद कर लो कावर्ड, कि अब तुम कावर्ड बनने वाले हो, तो उसको, और फिफे यानी कि तुम फायर, फायर से याद कर लो, एफ की जगह पर आर याद कर लो। एक याद करने का ऐसी तरीका है कि अब उसके अंदर फायर उठ गई कि हाय मेरे को कावर्ड कैसे बना देगा, मेरे अंदर तो फायर है, मैं तो डंकन को मार के ही रहूंगा। तो बस इस तरीके से ऐसे छोटी सी मैंने कहानी बताई है आपको, ऐसे याद कर लो। तो अब मेरा तो आइडिया यही है कि अब आपको ये क्वेश्चन भूलेगा नहीं अगर पेपर में आया तो, क्योंकि देखो ये आया हुआ है राजस्थान वाले पेपर में, तो आपको भी एग्जाम में आ सकता है। तो अगला ग्लैमरस मैन है, उसने जीत हासिल करी है, इसलिए ही रॉस ने उसको बिलोनाज ब्राइडग्रूम भी बोला है। और बाद में महल में पहुंचने के बाद डंकन उसे then of काउडर और फिर बाद में फिफे बनाता है। और काउडर से आप कावड़ याद करेंगे कि कावड़ कैसे बना दिया उसको, अब उसके अंदर फायर जाग, जाग गई है राजा बनने की, तो इसलिए उसने फिर डंकन को मार दिया। तो पहले वो क्या था, ग्लैमिस था। अब याद हो गया? हम्म, अब तो ये क्वेश्चन गलत नहीं करोगे ना? हम्म। <laughs> जी।
चलो अब होमवर्क ले लो पहले से, अब होमवर्क ले लो, सुन लो मेरी बात। पहले तो आपका तीन दिसंबर को तो अगस्टन एज का ही टेस्ट है, ठीक है। अगर आप अगस्टन एज पूरी कर लो जल्दी, मतलब आपको करवाया हुआ है बहुत बार, अगस्टन एज के पांचों राइटर्स बहुत बार रिपीट हो चुके हैं। अगर आप जल्दी से वो ख़त्म कर लेते हो तो आपके पास जो फ्री टाइम होगा उसमें शेक्सपियर एक एक करके करना शुरू कर दो। आपको शेक्सपियर की पूरी पीडीएफ फाइल दी गई है जिसमें I think कम से कम 80 शीट्स होंगी, 80 शीट्स के करीब तो मेरे ख्याल से मैंने करवाया है आपको शेक्सपियर। उसके अलावा बायोग्राफी की कम से कम 25 से 30 शीटें अलग से भी हैं, तो कम से कम सौ, सौ या सवा सौ पेजों का तो ये आराम से होगा। 120 लिख देती हूँ, 120 पेजेस का तो आराम से मैंने आपको शेक्सपियर पढ़ाया ही है, जिसमें बायोग्राफी और सारे फैक्ट्स मिला के 120 शीटें बनती हैं। हाँ जी, यूट्यूब पर तो बायोग्राफी है, यूट्यूब पर बायोग्राफी है, बाकी के वो जो 80 शीटों वाली बात कर रही हूँ वो बैच क्लास में है। तो आपको एक एक करके अब शेक्सपियर पढ़ना शुरू करना है। उनके प्लेज मैंने आपको दे रखे हैं, प्लेज ऐप पर भी दिए हुए हैं और नॉर्मली पीडीएफ में भी दे रखे हैं। ऐप वाले और पीडीएफ वाले डिफरेंट डिफरेंट हैं। ऐप पर मतलब मैं प्रॉपर फोटोज वोटोज लगा के टू द फैक्ट सारी चीज़ें पढ़ाती हूँ। पीडीएफ पर एक जनरल समरी है प्रिंट आउट के लिए, ठीक है जी। तो दोनों चीज़ें पढ़ के रखो एक एक करके। 37 प्लेस टोटल हैं और मैंने I think 20 के करीब या 19 के करीब कुछ आपको दे रखे हैं, तो वो एक एक करके उस पर टाइम स्पेंड करो। शेक्सपियर फिर से करना शुरू करो। बहुत जल्दी अगस्टन एज के बाद आपको फुल शेक्सपियर अगेन करवाऊंगी, पूरे शेक्सपियर का अलग से फिर से टेस्ट होने वाला है, समझ गए। शेक्सपियर राज्य बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप यूपी का एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप EMRS दे रहे हो, कोई भी एग्जाम में शेक्सपियर तो आना ही है ना, तो इसको कैसे आप स्किप कर सकते हो। तो अब मैं रोज थोड़े-थोड़े क्वेश्चन शेक्सपियर के लेके आऊंगी, तो भूलने नहीं है ये क्वेश्चंस, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंट मत हुआ करो। और हाँ, यूट्यूब पर जिनको जो नहीं आता था वो एक एक करके सारे कमेंट्स में सारे क्वेश्चंस का आंसर करो अब, ठीक है, ताकि पता चले कि आप लोगों को अब चीज़ें आने लगी हैं। ओके जी, और थोड़ा बहुत मेहनत का फल दे दिया करो, ठीक है। ये सब करके पता ही है, सब्सक्राइब करना है, टेलीग्राम को ज्वाइन करना है और ऐप डाउनलोड करना है। और हो सके तो बैच ले लो, तरक्की चाहते हो जीवन में अपनी तो। जितना डिले करते जाओगे बेटा बाद में भी आपने मेरे पास ही आना है। जब आपके हाथ खड़े हो जाएंगे ना कि हाय हमसे नहीं हो रहा, तब भी आप मेरे पास ही आओगे। तो क्यों नहीं थोड़ा पहले आके जल्दी जल्दी तैयारी कर ले हम, है ना। तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। चलो जी, आज तो 40 क्वेश्चन थे और मुझे पता है आप लोगों के 20 भी नहीं आए होंगे। अगर आए हैं 20 से ज़्यादा तो ज़रूर बताना, क्योंकि आज इतने बच्चों ने गलत आंसर करे हैं ना, तो मुझे उम्मीद नहीं कि आपके 20 भी आए होंगे। जिसके जितने आए हैं तो फिर बता देना, ठीक है जी। चलिए, ओके, बाय बाय।
ਵੀ ਆ ਗਏ, ਬਸ 50% ਹੀ ਲੈਣੇ ਆਪਾਂ, ਪੇਪਰ 'ਚ ਫਸਟ ਥੋੜੀ ਆਣਾ ਹੈ। कौन लेके आएगा नंबर वन रैंक? <laughs> नंबर वन कौन आएगा बताओ? ओ माय गॉड, धर्मपाल जी के थर्टी फाइव है। हाय मैं वारी जावा, थू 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 नजर ना लग जे। <laughs> नंबर वन कौन आएगा? हम्म। हम में से नहीं, ऐसे बोलना है कि मैं मैं ही लेके आऊँगी। कंपटीशन स्पिरिट रखा करो। चलो जाओ अब पढ़ने बैठो। रात को आठ बजे वाली क्लास में आ जाना। आठ बजे नहीं, सॉरी, साढ़े सात बजे। ठीक है जी। हम्म। चलिए बाय बाय।